CBI डायरेक्टर आलोक वर्मा और CBI के स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना मामले के बारे में तो आप अवगत होंगे। यह समझने के लिए कि वास्तविकता क्या है, इसे सरल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। सर्वप्रथम राकेश अस्थाना के ट्रैक रिकॉर्ड को देखने से पता चलता है कि राकेश अस्थाना कई बड़े और हाई प्रोफाइल केस हैंडल कर रहे थे, जिसमें रॉबर्ट वाड्रा, वाड्रा के मित्र और हथियारों के दलाल संजय भंडारी और अभिषेक वर्मा का मामला सम्मिलित है। राकेश अस्थाना ही लालू यादव का बिहार चारा घोटाला, कांग्रेस का कोयला घोटाला, भगोड़े विजय माल्या का केस, लालू यादव का IRCTC tender case, Inx media case जिसमें पूर्व वित्त मंत्री चिदम्बरम और उसका बेटा कार्ति चिदम्बरम आरोपी है, और अति महत्वपूर्ण ऑगस्टा वेस्टलैंड स्कैम केस देख रहे थे जिसमें सोनिया गांधी और अहमद पटेल का नाम होने की चर्चा है। अब आलोक वर्मा के ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें तो आलोक वर्मा पर CBI की गोपनीय जानकारी और फाइलें कांग्रेस तक पहुंचाने के आरोप है। कहते हैं आलोक वर्मा ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के बेटे शौर्य डोभाल का फोन भी टैप करवाया था और गांधी परिवार कांग्रेस नेताओं के विरुद्ध चल रहे भ्रष्टाचार के केसों को आलोक वर्मा सुनियोजित ढंग से लटकाए पड़े थे। आलोक वर्मा पर अहमद पटेल के संदेसरा ग्रुप से भी लाभ प्राप्त करने की खबरें निकल के आई हैं। जब कांग्रेस की सरकार थी तो तत्कालीन वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी की जासूसी वाले कांड में भी आलोक वर्मा का नाम उछल चुका है। आलोक वर्मा 2019 के लोकसभा चुनाव से पूर्व कोई बड़ा कांड करवाकर उसमें भाजपा सरकार और प्रधानमंत्री मोदी को फंसाने की फिराक में थे, किंतु किसी प्रकार से यह खबर राकेश अस्थाना को लगी और उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को उनके बेटे का फोन टैप होने की जानकारी दी। कहते हैं इसी के बाद नरेंद्र मोदी ने आलोक वर्मा को छुट्टी पर भेजने का निर्णय कर लिया। राकेश अस्थाना कभी भी CBI डायरेक्टर आलोक वर्मा को पसंद नहीं थे क्योंकि वो उससे कहीं अधिक प्रसिद्ध हैं, इसलिए आलोक वर्मा को राकेश अस्थाना से निजी समस्या थी। किंतु हाल ही में राकेश अस्थाना वाड्रा संजय भंडारी अभिषेक वर्मा केस पर काम कर रहे थे और जो महत्वपूर्ण लीड उन्हें मिलने शुरू हुए उसके बाद आलोक वर्मा की समस्याएं राकेश अस्थाना से कई गुना बढ़ गई थी। हुआ यह कि राकेश अस्थाना द्वारा एकत्र की गई जानकारी जो संजय भंडारी और वाड्रा के आपसी संबंध, भंडारी वाड्रा की अवैध बिजनेस डील के अंतर्गत धन का आदान प्रदान और कांग्रेस द्वारा संजय भंडारी को डसाल्ट से।
रफाल का ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट दिलवाने का दबाव बनाने की जानकारी किसी प्रकार भाजपा और मीडिया को लीक हो गई थी, जिससे कि कांग्रेस गांधी परिवार, Rahul Gandhi, रॉबर्ट वाड्रा के कुकर्म देश की जनता के सामने उजागर हो गए थे। इसके बाद आलोक वर्मा को राकेश अस्थाना की जांच से भय लगने लगा और उसने प्रधानमंत्री कार्यालय से राकेश अस्थाना को हटाने की गुहार लगाई, जिसे मोदी ने नकार दिया। इसके अतिरिक्त अभी हाल ही में मोइन कुरैशी मामले में भी अस्थाना को कई महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हुई थी, जिसमें मोइन कुरैशी सोनिया गांधी के विरुद्ध कुछ जानकारियां थी। साथ ही साथ राकेश अस्थाना को आलोक वर्मा के मोइन कुरैशी सोनिया गांधी के साथ के संबंधों का भी पता चला। आपको बता दें कि मोइन कुरैशी सोनिया गांधी और रॉबर्ट वाड्रा का अति करीबी है। अब आप समझ सकते हैं कि राकेश अस्थाना किसके लिए समस्या थे और कौन उन्हें हटाना चाहता था, और संभवतः इसीलिए यह पूरा षड्यंत्र रचा गया है। अब राकेश अस्थाना को हटाए जाने की बात आती है तो आपको बता दें कि राकेश अस्थाना के ऊपर एकमात्र आरोप जो लगा है वह एक अपराधी द्वारा लगाया हुआ है, जो खुद इस समय जांच की परिधि में है, जिसकी अभी जांच चल रही है और सबूत के नाम केवल व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट्स है, जिसमें केवल राकेश अस्थाना की फोटो है, यहां तक कि उस स्क्रीनशॉट में राकेश अस्थाना का नंबर तक नहीं है। अब क्या एकमात्र इतने से सबूत के आधार पर आप एक वरिष्ठ अधिकारी के विरुद्ध एक फर्जी फेसबुक अकाउंट के हवाले से मिली जानकारी द्वारा एफआईआर दर्ज कर सकते हैं? परंतु ऐसा ही हुआ है। यहाँ ना कोई सबूत है, ना ही कोई मनी ट्रेल, किंतु फिर भी षड्यंत्र द्वारा राकेश अस्थाना को फंसाने हेतु उन पर एफआईआर दर्ज करवा दी गई है। योजना यह है कि राकेश अस्थाना के विरुद्ध यह लोग कोर्ट में जाएंगे और मनी ट्रेल की जांच करने हेतु दुबई जाने की बात करेंगे, जिसके लिए इंटरपोल की आवश्यकता पड़ेगी और इसी बहाने वो राकेश अस्थाना का मोबाइल फोन जब्त करके फोरेंसिक जांच हेतु भेजने के नाम पर यह जानने का प्रयास करेंगे कि राकेश अस्थाना किस-किस व्यक्ति के संपर्क में था और उसकी जांच किस स्तर तक पहुंची थी और वह मोइन कुरैशी, सोनिया गांधी, रॉबर्ट वाड्रा, आलोक वर्मा के विरुद्ध क्या-क्या जानता है। पूरे CBI डिपार्टमेंट में कोई भी आलोक वर्मा से खुश नहीं है और सभी जानते हैं कि आलोक वर्मा किसे बचाने का प्रयास कर रहे हैं। आलोक वर्मा सभी बड़े हाई प्रोफाइल केसों की इन्वेस्टिगेशन में हस्तक्षेप करते रहे हैं। जांच अधिकारियों के संग आलोक वर्मा का दुर्व्यवहार भी किसी से छुपा नहीं है। CBI के कई अधिकारी यहां तक कि राकेश अस्थाना स्वयं आलोक वर्मा के इस आचरण व्यवहार के बारे में खुलकर बोल चुके हैं और अपनी आपत्तियां दर्ज करवा चुके हैं।
किंतु अब जब मामला तूल पकड़ चुका है और सरकार ने आलोक वर्मा के कुकर्मों की जानकारी होने पर उन्हें अनिश्चितकालीन छुट्टी पर भेज दिया है, तो अपने प्यादे की सच्चाई छिपाने और विषय को ध्यान भटकाने हेतु Rahul Gandhi ने दावा किया है कि आलोक वर्मा रफाल की जांच करने वाले थे, इसलिए modi ने उसे हटा दिया है। यह आरोप अपने आप में ही बहुत संदिग्ध है। सर्वप्रथम तो ये प्रश्न उठता है कि Rahul Gandhi को ये जानकारी कैसे हुई? यदि सीक्रेसी क्लॉज से बंधे CBI अधिकारी आलोक वर्मा Rahul Gandhi को CBI के क्रियाकलापों और कार्यवाही की जानकारी दे रहे थे, तो ये एक गंभीर आपराधिक मामला है, जिसमें एक जांच एजेंसी की गोपनीय सूचनाओं तक अवैध तरीकों से पहुंच बनाने के अपराध में Rahul Gandhi की गिरफ्तारी और जासूसी के चार्जेस में जांच होनी चाहिए। अब बात करते हैं Rahul Gandhi के आरोप की, तो सर्वप्रथम यह प्रश्न उठता है कि यदि आलोक वर्मा रफाल की जांच कर रहे थे तो किस संस्था, किस हायर अथॉरिटी, किस व्यक्ति के निर्देश पर कर रहे थे? ज्ञात हो कि CBI, CVC, central vigilance committee के अंतर्गत आती है और CBI को किसी विषय की जांच या तो कोर्ट सौंप सकता है या सीवीसी दे सकता है अथवा सरकार दे सकती है। CBI के पास सुप्रीम कोर्ट की तरह अपनी मर्जी से कोई केस उठाने अर्थात सोमोटो एक्शन लेने का कोई अधिकार नहीं है। तो Rahul Gandhi बताएं कि यदि उनके अनुसार आलोक वर्मा रफाल की जांच कर रहे थे तो क्या वो ऐसा अपनी निजी क्षमता में कर रहे थे, कांग्रेस के निर्देश पर कर रहे थे? और सबसे बड़ी बात, किन सबूतों के आधार पर कर रहे थे? वैसे रफाल मामले पर सुप्रीम कोर्ट में भी कांग्रेस ने पिटीशन दायर करवाई थी। उस संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस को साक्ष्य और सबूत प्रस्तुत करने को कहा, किंतु कांग्रेस वह नहीं प्रस्तुत कर सकी और सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस की पिटीशन ही खारिज कर दी थी। तो भैया, यदि कांग्रेस पार्टी और Rahul Gandhi यह कहते हैं कि राफाल घोटाला हुआ, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में क्यों कोई सबूत, साक्ष्य, प्रमाण नहीं दे पाए? दसों दिशाओं में Rahul Gandhi रोते, छाती पीटते, विलाप करते विक्षिप्त जैसे घूम रहे हैं। सबसे झूठ बोलते हैं कि मेरे पास सबूत है। अरे तो भैया, सुप्रीम कोर्ट को वो सबूत जांच के लिए क्यों नहीं सौंप देते? आखिर भाजपा या modi ने Rahul Gandhi का क्या पकड़ रखा है कि Rahul Gandhi भारत की जनता को, सुप्रीम कोर्ट को रफाल मामले पर अपने दावे की पुष्टि हेतु वो सबूत नहीं सौंप रहे हैं जिसका नाम वो मीडिया के सामने और अपनी रैलियों में देते रहते हैं।
और यदि कोई सबूत नहीं है तो उसका अर्थ हुआ कि Rahul Gandhi खाली थोथा चना बाजे घना वाली कहावत चरितार्थ कर रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं। जबकि रफाल मामले की सच्चाई यह है कि उनतीस हजार करोड़ रुपए का पूरा ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट किसी एक नहीं बल्कि बहत्तर भारतीय कंपनियों को मिले हैं, जिसमें अनिल अंबानी को मिले कॉन्ट्रैक्ट की कीमत 840 करोड़ है, जिसे Rahul Gandhi तीस हजार करोड़ का बताकर दुष्प्रचार कर रहे हैं। अब बात करते हैं आलोक वर्मा को सरकार द्वारा छुट्टी पर भेजने की। सेक्युलर, लिबरल, बुद्धिपिशाचों, क्रिस्लामिकॉमियों के गैंग्स और कांग्रेस जैसे अन्य विपक्षी दलों की ओर से तर्क दिया जा रहा है कि आलोक वर्मा को सरकार द्वारा छुट्टी पर भेजने का प्रोसीजर गलत है, जिस प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस और नेता प्रतिपक्ष के पैनल ने उन्हें नियुक्त किया था, केवल वही उन्हें छुट्टी पर भेज सकते हैं। तो इस विषय पर मैं CBI के पूर्व जॉइंट डायरेक्टर शांतनु सिंह का वक्तव्य कोट कर रही हूं, जहां वो कहते हैं कि ऐसा कोई कानून नहीं है और यदि किसी व्यक्ति पर आरोप लगे हों तो सरकार उसे छुट्टी पर भेज सकती है। ऐसी परिस्थिति में सरकार उस व्यक्ति का निष्कासन और ट्रांसफर तो नहीं कर सकती, किंतु यदि किसी व्यक्ति पर गंभीर आरोप हो और वह अपने पद पर बैठा रहे तो वह अपने पद का जांच में दुरुपयोग कर सकता है। इसीलिए यह स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है जिसमें आरोप लगने पर आरोपी को छुट्टी पर भेज दिया जाता है। तो यह है कांग्रेस व Rahul Gandhi का रचा पूरा प्रपंच, जो कि जीजा रॉबर्ट वाड्रा, मां सोनिया गांधी और करीबी मित्र मोइन कुरैशी को बचाने और देश को भ्रमित करने का षड्यंत्र कर रहे हैं। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ।